दोस्तों आज का ये जो वीडियो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आप सभी को देखना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए दोस्तों, vellore में CMC Hospital के बारे में मैं काफ़ी सारा वीडियो इस चैनल पर अपलोड कर चुका हूं, जिसकी वजह से आप लोगों का कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन दोस्तों फिर भी आप लोगों का बहुत सारा भर भर के कमेंट आता है। आप लोग मुझे पूछते हैं कि सर आप बताइए कि एक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट या तो फिर ऑफलाइन अपॉइंटमेंट लेने के बाद vellore में CMC Hospital में जाने के बाद वहाँ पर क्या-क्या करना पड़ता है, डॉक्टर दिखाने के लिए कहाँ पर जाना है, रजिस्ट्रेशन कहाँ पर होता है, कहाँ पर कार्ड बनाना पड़ता है, कहाँ पर टेस्ट होता है और क्या-क्या करना पड़ता है, सेकेंड अपॉइंटमेंट लेने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, और भी बहुत सारा सवाल होता है जो कि आप लोग मुझे पूछते हैं। सो दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने एक तरीका अपनाया है। आप लोगों के लिए मैंने एक ग्राफ को अभी मैं शो करूंगा आप लोगों के पास। उस ग्राफ के जरिए मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप कंप्लीटली बताऊंगा, जैसे कि अपॉइंटमेंट लेने के लिए लेने से लेकर डॉक्टर दिखाने का काम खत्म होने तक कंप्लीटली गाइड दूंगा आज के इस वीडियो पर, यानी कि स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, जिसकी वजह से आप बहुत ही आसानी से समझ जाओगे और आप बहुत ही आसानी से vellore में CMC Hospital में जाके ट्रीटमेंट करा के आप डॉक्टर को दिखा पाएंगे। सो दोस्तों, बहुत ही वाइटल टॉपिक है, इसलिए आज के इस वीडियो को आप एंड तक देखना आपको बहुत ही ज़रूरी है, जिसकी वजह से आप लोगों को कॉम्प्लीटली जानकारी मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक करें और इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों का कोई डिजीज होता है, कोई इमरजेंसी डिजीज होता है और उस डिजीज का हिसाब से आप vellore में CMC Hospital में जाना चाहते हैं और वहाँ पर एक अच्छा सा डॉक्टर को आप दिखाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप लोगों को एक अपॉइंटमेंट लेना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे आप देख सकते हैं, जो राउंड सर्कल के अंदर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, एक अपॉइंटमेंट लेना है। अपॉइंटमेंट जो है आप ऑनलाइन ले सकते हैं या तो फिर ऑफलाइन ले सकते हैं। ऑनलाइन जो अपॉइंटमेंट है आप अपना मोबाइल पे भी ले सकते हैं, इसके लिए ऑलरेडी चैनल पर वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। या तो फिर अगर आप ऑफलाइन अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो आप लोगों को vellore में CMC Hospital का जो silver gate six double zero, silver gate six double zero जो बिल्डिंग है, वहाँ पर जाके आपको ऑफलाइन अपॉइंटमेंट लेना है। अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपको अपॉइंटमेंट जो ले लिया है आपने, उसका एक प्रिंट आउट निकालना बहुत ही ज़रूरी है। प्रिंट आउट निकालने के बाद जो प्रिंट आउट पेपर है उस पेपर को लेके आपको vellore में CMC Hospital में जाना है। जाने के बाद आपका अपॉइंटमेंट पेपर में डिटेल्स में सब कुछ दिया जाएगा, डॉक्टर्स का डिटेल्स, आपका डिटेल्स, डॉक्टर दिखाने का नेम, डेट, टाइम, बिल्डिंग सब कुछ मेंशन रह जाएगा।
जिस डेट पे और जिस टाइम पे आपका दिया गया है उसी डेट पे और उसी टाइम पे आपका जो बिल्डिंग को आपको देखिए यहाँ पर जो सेकेंडली देखिए जो बिल्डिंग को मेंशन किया जाएगा आपका अपॉइंटमेंट पेपर में, उसी बिल्डिंग पे आप लोगों को जाना है और उसी बिल्डिंग का ठीक नीचे एक लाइन में खड़ा होना है आप लोगों को, मैं बाद में बताऊंगा। उसी बिल्डिंग का ठीक नीचे आप लोगों को जाना है, वहाँ पर बहुत सारा सिक्योरिटी गार्ड दिया गया है, उस सिक्योरिटी गार्ड को पूछ लेने के बाद आपको उसी बिल्डिंग पे जाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे चलते हैं। यहाँ पर देखिए आप लोगों को उसी बिल्डिंग का ठीक नीचे आप लोगों को लाइन में खड़ा होना है, जो लाइन रहेगा उसी लाइन पे आप लोगों को खड़ा होना है। लाइन में खड़ा होने के बाद जब आपका टाइम आएगा, डॉक्टर दिखाने का टाइम आएगा, तब आप लोगों को अंदर जाना है। अंदर जाने के बाद आप लोगों को वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होगा। सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन का दोनों लाइन होता है। यहाँ पर देखिए एक जनरल लाइन होता है और एक प्राइवेट लाइन होता है। आपने अपॉइंटमेंट जिस तरह का लिए हैं, जनरल और प्राइवेट अपॉइंटमेंट लिए हैं, उसका हिसाब से आपको लाइन में खड़ा होना है। रजिस्ट्रेशन लाइन में खड़ा होने के बाद जब आपका लाइन आएगा तब आपका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन जब होगा आपका फाइल एक बन जाएगा, ठीक है, आपका एक ऑफलाइन फाइल बन जाएगा, आपका नाम से, आपका डिटेल्स में वहाँ पर सब कुछ रह जाएगा। लेकिन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो फाइल बन जाएगा उस फाइल आपका हाथ में नहीं दिया जाएगा, उस फाइल vellore में cmc Hospital के अंदर रह जाएगा। आपको सिर्फ अपॉइंटमेंट पेपर दिया जाएगा वापस से। और उसके बाद देखिए यहाँ पर थोड़ा नीचे चलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो अपॉइंटमेंट पेपर है उसी अपॉइंटमेंट पेपर में सब कुछ डिटेल्स में दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर देखिए आपका अपॉइंटमेंट पेपर में रूम नंबर लिख दिया जाएगा। उसके बाद डॉक्टर दिखाने का, यानी कि जो ये जो रूम नंबर आप लोग देख रहे हैं, डॉक्टर दिखाने का रूम नंबर आप लोगों को शो किया जाएगा, लिख दिया जाएगा। उसके बाद डॉक्टर दिखाने का सीरियल नंबर लिखा दिया जाएगा। उसके बाद डॉक्टर दिखाने से पहले आप लोगों को बीपी चेक करना है, वेट चेक करना है। इसके लिए आप लोगों को कौन सा कौन सा बिल्डिंग पे जाना है वहाँ पर मेंशन किया जाएगा, यानी कि अपॉइंटमेंट पेपर में लिख दिया जाएगा। उसके बाद उसी अपॉइंटमेंट पेपर में और एक चीज़ लिख दिया जाएगा आईडी कार्ड बनाने के लिए, यानी कि जो पेशेंट आईडी कार्ड जिसको बोला जाता है, इस वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बनाना आपको बहुत ही ज़रूरी है, इसको आपको बना लेना चाहिए। आईडी कार्ड बनाने के लिए आप लोगों को कौन सा रूम पे जाना है, यानी कि कौन सा जो केबिन होता है, कौन सा केबिन पे जाना है वहाँ पर लिख दिया जाएगा। जो आईडी कार्ड बना बनाना पड़ेगा आप लोगों को आईएसएससीसी बिल्डिंग, यहाँ पर देखिए आईएसएससीसी बिल्डिंग नाम से एक बिल्डिंग है, वहाँ पर ग्राउंड फ्लोर में आप लोगों को जाना है, वहाँ पर आप लोगों का कार्ड बन जाएगा। वहाँ पर आप लोगों को लाइन में खड़ा होने के बाद आप लोगों को कार्ड बना लेना है। उसके बाद हम थोड़ा नीचे चलते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए पेशेंट आईडी कार्ड दिया गया है। इस पेशेंट आईडी कार्ड को आप लोगों को बना लेना चाहिए। जो सीरियल नंबर दिया जाएगा उसी सीरियल नंबर का हिसाब से आप लोगों को पेशेंट आईडी कार्ड को बना लेना है। अगर आप नया पेशेंट है, बिल्कुल नया पेशेंट है और आप फर्स्ट टाइम vellore में cmc Hospital में विजिट कर रहे हैं तो आप लोगों को आईडी कार्ड बनाना पड़ेगा। आईडी कार्ड बनाने के लिए यहाँ पर आप लोगों को कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, बिल्कुल फ्री में आप आईडी कार्ड बनाना बना सकते हैं। और अगर आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन होगा, रजिस्ट्रेशन भी फ्री फ्री होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट। रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी कोई भी अमाउंट नहीं देना पड़ेगा और आईडी कार्ड बनाने के लिए भी कोई भी अमाउंट नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर कोई रिलेटेड पेशेंट है, जैसे कि हस्बैंड एंड वाइफ का प्रेगनेंसी रिलेटेड प्रॉब्लम है, वाइफ का तो बनाना ही पड़ेगा, लेकिन हस्बैंड का साथ में अगर कोई आईडी कार्ड बनाना है तो उसके साथ अगर हस्बैंड का बनाना है कार्ड तो वहाँ पर आपको ढाई सौ रुपया, लगभग ढाई सौ रुपया के चार्ज देना पड़ता है सेकेंड आईडी कार्ड बनाने के लिए। और आईडी कार्ड बनाना आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये जो आईडी कार्ड है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपका आईडी कार्ड में आपका डिटेल्स, डॉक्टर का डिटेल्स, डॉक्टर का ट्रीटमेंट, कौन सा कौन सा टेस्ट हुआ है, कौन सा कौन सा डॉक्टर ने मेडिसिन दिए हैं, सब कुछ डिटेल्स में रह जाता है। इसलिए आप जिस केबिन पे जाओगे डॉक्टर के पास या तो फिर किसी भी कैश काउंटर में जहाँ पर जाओगे, उस आईडी कार्ड में एक सीरियल नंबर दिया जाएगा और एक स्कैनर कोड दिया जाएगा। उसको स्कैन करने के बाद और आईडी नंबर को एंटर करने के बाद आपका डिटेल्स में सब कुछ दिख जाएगा। आपको दोबारा से बताने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए आईडी कार्ड को बनाना आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी है। आईडी कार्ड बनाने के बाद उसके बाद जो डॉक्टर्स का जो रूम दिया गया है, जो सीरियल नंबर दिया गया है, उसका हिसाब से आप लोगों को डॉक्टर के साथ विजिट करना है। यहाँ पर देखिए डॉक्टर के पास जाना है और डॉक्टर के साथ विजिट करना है। डॉक्टर के पास जाने के बाद डॉक्टर आपको सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कुछ मेडिसिन लिख सकता है, उसके बाद कुछ टेस्ट लिख सकता है। उसके बाद अगर आप लोगों का कोई इमरजेंसी वाइटल प्रॉब्लम है, अगर आप लोगों को ऑपरेशन करना है, यहाँ पर देखिए जो ओआर डेट है यानी कि ऑपरेशन डेट है, तो डॉक्टर आपको ऑपरेशन डेट दे देगा। या तो फिर अगर पेशेंट को एडमिट करना है, कोई भी वाइटल प्रॉब्लम है, डायलिसिस करना है, ट्रीटमेंट करना है इमरजेंसी, या तो फिर पेशेंट का ऑपरेशन करना है और पेशेंट को एडमिट करना है, तो यहाँ पर डॉक्टर एडमिट का भी डेट दे देगा। यानी कि मेडिसिन तो डॉक्टर दे ही दे देगा। उसके बाद टेस्ट जो होगा, आपका टेस्ट कौन सा कौन सा टेस्ट होगा डॉक्टर लिख देगा। उसके बाद कौन सा बिल्डिंग पे जाना है, कहाँ पर जाना है, डॉक्टर आप लोगों को सब कुछ कॉम्प्लीटली बता देगा। उसके बाद आपका टेस्ट जब होगा, सेकंड रिपोर्ट कब आएगा, डॉक्टर सेकेंडली जो रिपोर्ट आएगा डॉक्टर आप लोगों को बता देगा। उसके बाद जो ऑपरेशन डेट है, ऑपरेशन डेट कब आपको मिलेगा डॉक्टर बता देगा, फिक्स्ड कर देगा डॉक्टर। और अगर एडमिट होना है तो डॉक्टर वहाँ पर ही आपको बता देगा कहाँ पर जाना है, क्या क्या करना है, डॉक्टर आप लोगों को कॉम्प्लीटली बता देगा, आप लोगों को कोई तकलीफ नहीं होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोग बार बार मुझे पूछते हैं कि सर डॉक्टर को दिखाने के बाद जब अगर कोई भी टेस्ट अगर डॉक्टर देता है तो सेकेंडली डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, डॉक्टर अपॉइंटमेंट दे देता है या खुद लेना पड़ता है। देखिए यहाँ पर देखिए दोनों चीज़ होता है। कभी कभी डॉक्टर आपका सेकेंड अपॉइंटमेंट ऑटोमेटिकली फिक्स्ड कर देता है, यानी कि आपका टेस्ट आएगा, जब टेस्ट रिपोर्ट आएगा, टेस्ट रिपोर्ट को आपको दिखाना है, डॉक्टर को दोबारा से विजिट करना है, तो डॉक्टर ऑटोमेटिकली आप लोगों का सेकेंड अपॉइंटमेंट फिक्स्ड कर देता है। या तो फिर आप लोगों को डॉक्टर बता देगा कि आप लोगों को जो कैश काउंटर है उसी कैश काउंटर में जाना है और जाने के बाद आप लोगों को सेकेंड अपॉइंटमेंट लेना है। ये जो सेकेंड अपॉइंटमेंट है दो टाइप का हो सकता है, प्राइवेट हो सकता है और जनरल हो सकता है। आपका मर्जी हिसाब से डॉक्टर जो जो कहेगा उसको आपको लेना पड़ेगा। सेकेंड अपॉइंटमेंट लेने के लिए आपको पेमेंट अगर करना है तो वहाँ पर आपको पेमेंट भी कर देना पड़ता है। डॉक्टर ऑटोमेटिकली पेमेंट कर देता है आपका हिसाब से, यानी कि आपको वहाँ पर पेमेंट कर देना पड़ता है। आपको डॉक्टर बता देगा कि आपको कैश काउंटर में जाके अपॉइंटमेंट लेके पेमेंट करना पड़ता है, या तो फिर डॉक्टर अगर पेमेंट सेकंड अपॉइंटमेंट दे देता है तो वहाँ पर आपको कैश काउंटर में जाके भी पेमेंट करना पड़ता है। और यहाँ पर जो बात है कि टेस्ट अगर करना है तो टेस्ट करने के लिए डॉक्टर कह देगा कि कौन सा कौन सा टेस्ट ऑनलाइन टेस्ट ऑर्डर दे देता है। उसका जो फीस है डॉक्टर आपको बता देगा कि आप लोगों को कैश काउंटर में जाके आप लोगों को ऑनलाइन पेमेंट कर देना है, कुछ इस टाइप का बता देगा। उसका रिसीव लेके जाना है और कैश काउंटर में आप लोगों को दे देना है। उसके बाद जो ऑपरेशन डेट है, ऑपरेशन डेट अगर आप लोगों को लेना है तो डॉक्टर आपको बता देगा कौन सा डेट में जाना है, क्या क्या करना है और सब कुछ डॉक्टर आपको कॉम्प्लीटली बता देगा। इसलिए सेकेंड अपॉइंटमेंट लेने के लिए कुल मिला के बात यह है कि डॉक्टर कभी कभी फिक्स्ड कर देता है, या तो फिर आपको सेकेंडली आप लोगों को क्या करना है कि कैश काउंटर में जाके आप लोगों को अपॉइंटमेंट कभी कभी लेना पड़ता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर डॉक्टर अगर मेडिसिन लिखता है तो वहाँ पर मेडिसिन काउंटर है, डॉक्टर ऑटोमेटिकली आपका मेडिसिन का बिल बना देगा और ऑटोमेटिकली आपको उसी मेडिसिन काउंटर में जाना है। और पेमेंट करने के बाद पेमेंट का जो यहाँ पर बहुत सारा जो पेमेंट का प्रोसेस है, मेडिसिन चाहे मेडिसिन हो, टेस्ट हो, ऑपरेशन कर लिए हो, एडमिट हो, या तो फिर सेकेंड अपॉइंटमेंट हो, इसका जो पेमेंट है, पेमेंट का मेथड है आप debit debit card credit card को इस्तेमाल करके कर सकते हैं, या तो फिर आप यूपीआई के थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते हैं। कुछ इस टाइप का करना है। उसके बाद जो सेकेंड अपॉइंटमेंट आएगा तो आपका डेट और टाइम दिया जाएगा, उस डेट और टाइम का हिसाब से आप लोगों को सेकेंडली डॉक्टर को विजिट करना है। सो, दोस्तों कुछ इस टाइप का आपको स्टेप बाय स्टेप मैंने बताने का कोशिश की है ग्राफ के जरिए। आप कुछ इस टाइप का स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और आप बहुत ही आसानी से vellore में cmc hospital में जाके अगर आप इस स्टेप को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आप vellore में cmc hospital में बहुत ही आसानी से जाके वहाँ पर डॉक्टर को दिखा के आप ट्रीटमेंट करा सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। उम्मीद है कि दोस्तों आप लोगों को कॉम्प्लीटली जानकारी मिल गया होगा और आप लोगों का जितना सारा कॉन्फ्यूजन है आप लोगों का कॉन्फ्यूजन भी क्लियर हो गया होगा। लेकिन दोस्तों फिर भी आप लोगों का थोड़ा सा भी कॉन्फ्यूजन होता है, कुछ पूछना होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट सेक्शन में जाके आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कुछ सवाल अगर हो, होता है तो आप पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने का कोशिश करूंगा। और दोस्तों वैसे भी अगर आप मेरे साथ चैट की द्वारा बात करना चाहते हैं तो आप हमारा इंस्टाग्राम आईडी को जरूर फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver और इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। वहां पर जाके आप इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करके आपका जितना जिस तरह का क्वेरीज है वो आप पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.